हवा महल पेपा और उसका परिवार बाहर घूमने जा रहे हैं पेपा, जोर्ज, आज हम हवा महल देखने जा रहे हैं हवा महल क्या है डाड़ी? ये एक महल है उची पाहडी पर जोर्ज को महल अच्छे लगते हैं हवा महल एक बहुत ही बोरिंग जगे लगती है नहीं पेपा, तुम्हें पसंद आएगा हवा महल के उपर से सब सुन्दर दिखता है और तुम्हें दादा और दादी पिक का खर भी देख सकता है वाँ, चलो चले मैं मैप पढ़ूंगा और ममे पिक गाड़ी चलाएंगे सोच लीजे डाडी पिक, मैप पढ़ने पर आप खो जाते हो और चिर्चिडे हो जाते हो हम गुम नहीं होंगे और मैं चिर्चिडा भी नहीं होंगा हवा महल हम आ रहे है क्या हमाप पहुच रहे हैं? अभी नहीं है क्यों नहीं हम कोई गेम खेलें? जी डाडी हम पहचानों क्या खेलते हैं ठीक है पहले मैं पूच्छाओंगा डाडी पिक किसी चीज के बारे में कलू देंगे और दूसरों को यह पहचानना है कि वो क्या है मैं अपनी चोटी चोटी आंखों से कुछ लाल देख रहा हूँ, बताओ लाल मेरी ड्रेस, ये ये लाल है नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीँ गाड़ी नहीं जवाब, अपनी लाल गाड़ी मेरी बारी मैं अपनी छोटी आख से कुछ नीला देख रही हूँ जॉर्ज की नीली शोट नहीं नीली राम का गाड़ी में कुछ है नहीं हार गए हार गए आकाश नीला आकाश मैं जीत गई डाड़ी पिग क्या आपको पता है हम कहां है उझे बिलुकुल पता है हम कहां पर है ये रास्ता मैप की रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है ओ डाड़ी पिग हम खो गये हैं हम नहीं खोए हैं तो हम यहां से हवा महल तक कैसे पहुचेंगे जरा एक मिनिट रुको सुनिए हम दादा और दादी को फोन करते हैं, दादा और दादी पिक को फोन करने की कोई सिरुवत है, मैं ले जाओंगा, हवा महल चाहे पुरा दिन लग जाए, बर हमारे पास पुरा दिन नहीं है, हलो, दादा पिक बोल रहा हूँ, दादा पिक, हम हवा महल तक पहुचनी के रास्ते म यह सबसे अच्छा रास्ता है जब तक तुम्हे अपने सामने उपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं में रोड पर चलते जाओ थांक यू दादा पेग हमें में रोड पकड़ कर हवा महल तक पहुचना है जैसा मुझे लगा था देखो क्या वो हवा महल है हाँ वही है हवा महल चलो गाड़ी चलो गाड़ी तुम चड़ सकती हो हुरे पैपार उसका परिवार हवा महल पहुच गए वा ये कितना उच्छा है चलो अंदर चले उफर से नीचे का नजरा बहुत सुन्दर दिखेगा वा जरा नजरा तो देखो मामी क्या वो दादी दादा का घर है हाँ वही है कितना दूर है चलो अब दूरबीन से देखते हैं क्या मैं पहले देख सकती हूं प्लीज ठीक है लेकिन उसके बाद जॉर्ज को देखने देना वा दूरबीन से सबकुच जाधा बड़ा दिखता है मुझे दादी और दादा दिख रहे है देखो जोज दादी एक दादा एक जोज दादी और दादा पिक की तरफ हाथ हिला रहा है जोज दादी और दादा इतनी दूर से तुम्हें हाथ हिलाते नहीं देख सकते तो ठीक है हम उन्हें फोन करते हैं हलो दादा पेग, हम आपको हवा महल से देख सकते हैं हमारी तरफ हाथ हिलाएए दादी और दादा हमें हाल बोल रहे हैं हवा महल पूर्ट अच्छा है तब म्यूजियम पेपारुस का परिवार म्यूजियम जा रहे हैं टादी, म्यूजियम क्या होता है? ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिल्चस्प चीज़े होती है आपसे भी पुरानी? हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी ओ, बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीज़े भरी पड़ी हैं मुझे राजा रानी का कमरा देखना है वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डाइनसौर है वो दाइनसौर हलो ममे पिग हलो मिस राबिट कितने टिकेट शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे डाइनसौर और एक डाइनसौर पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और राणियों की चीज़े हैं वाँ डाइनसौर पर जोज को असली डाइनसौर देखना है रोना मत जोज इसके बाद हम जाइनसौर देखने जाएंगे पैपा ये सारे चीज़े कई साल पहले रानी इस्तेमाल करती थी ये है रानी की खास कुरसी उसे सिंघासन कहते है बहुत सुन्दर है ये है रानी की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पैपा, ये है रानी का सोने का मुकुट वाव, बहुत सुन्दर है ममी, रानी का टीवी कहा है पेपा, उस समय टीवी नहीं होते थे टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे? नहीं, उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे वो दिन भर क्या करते थे? मामी, अगर मैं रानी होती, तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यामी क्या आपको कुछ और चाहिए, रानी पेपा? हाँ, और केक प्लीज अभी लाकर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैरी डैरी, मैं हूं रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुक ना होगा ओ, मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबा और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जोर्च, ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर डाइनसौर कहा है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं देख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा, वो बहुत ही बड़ा है यह असली डाइनसौर की हड्या है दाइनसौर जोर्ज खुद को डाइनसौर समझ रहा है दाइनसौर आ गया बचाओ बचाओ डाइनसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाइडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है ममी जिस कमरे में केक्स है टाड़ी पिग को पसंद है म्यूजियम का क्याफे चलो आकर खा लो ओ हाँ ये सबसे अच्छा कमरा है टाड़ी का मूवी कामरा पोस्टमेन मिस्टर जेबरा पेपा के घर पर एक पार्सल दे रही है आपके लिए पार्सल है मिस्टर पिग थैंक यू मिस्टर जेबरा बाइ बाइ ये तेखो मेरे लिए अभी पोस्ट एक पार्सल आया है चलो बताओ इसके अंदर क्या हो सकता है टाइनशार ओ जोर्ज तुम हमेशा हर चीज को डाइनशार ही कहते हो इतने चोटे पार्सल में डाइनशार कैसे हो सकता है मुझे लगता है ये एक नया खिलोना है तुम बहुत करीब हो मुझे पता है इसमें क्या है आपका नया कैमरा डाडी पिक का नया खिलोना बिलकुल सही ये मूवी कैमरा है हम इससे फिल्म बना सकते हैं और उसे टीवी पर देख सकते हैं क्या मैं से पहले इस्तमाल कर सकती हूँ इसे इस्तमाल करना तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल है मुझे भे इंस्ट्रक्शन्स पढ़ने होंगे ये तो मेरे लिए भी मुश्किल है सुजी शीप की मामी के पास एक मूवी कैमरा है वो उसे ऐसे स्विच आउन करती है ओहो शावाज पेपा मूवी थ्री थाज़न खरीदने के लिए शुक्रिया मैं आपकी पहली मुवी शूट करने के लिए बेताब हूँ क्या इस आवाज को बंद करने का कोई तरीका है मुझे नहीं पता मुवी थ्री थाज़न खरीदने के लिए शुक्रिया सुजी के कैमरा में ये बटन दबाने से ये आवाज बंद हो जाती है मुवी थ्री थाज़न अब वो आवाज नहीं आएगी शाबाश पेपा तो पहले किसका वीडियो लू डाड़ी मेरा लीजिये ओके पेपा हेलो मैं हूँ पेपा पिग चलो आजाओ सब लोग हेलो मैं हूँ पेपा पिग जानती हूँ डाड़ी पिग आप कमरे से बाहर जाये हम आपके लिए क मूवी बनाएंगे जब तक ममी पेपा और जॉज एक सीक्रिट मूवी बनाते हैं तब तक डाड़ी पिग को किचन में रुखना होगा जांकना नहीं डाड़ी पिग अब हम सबको कुछ करना होगा जॉज पहले तुम करोगे क्या हो गया क्या मैं अंदर आके देख सकता हूँ हो गया अब आप अंदर आ सकते हैं जॉज ने एक मूवी बनाई है और पेपा ने भी तो चलो पहले जॉज की मूवी देखते हैं दाइनसार इसमें जॉज एक डाइनसार बना है यह तो बड़ा डराओना डाइनसार बना है वह वह यह क्या जॉज डर गया जरो मत जॉज टीवी पर कोई असली डाइनसार नहीं है वो तो लो अब पेपा की मूवी देखेंगे अब यह कौन है मैं हूँ डाडी पेग हुआ अच्छा मेरा पेट बहुत बड़ा है क्योंकि मैं बहुत सारी कुकीज खाता हूँ मेरा पेट बड़ा नहीं है पर यह बात सच है कि मुझे कुकीज पसंद है और आप जितनी ज्यादा खाएंगे आपका पेट उतना ही बड़ा होगा चलो अब आगे क्या है यह है मेरा प्यारा चोटा भाई जोज यह है ममी पिग और यह है असली डाडी पिग यह चमकता हुआ एक सो नहरा तिन है पैपा और उसका परिवार पार्क में है वो एक पतंग उडाने वाले हैं पहले जोर्ज पतंग उडाएगा जोर्ज बहुत तेज दोड़ता है लेकिन उसके पतंग नहीं उड़ती जोर्ज तुम सब कलत कर रहे हो तुम बहुत तेज नहीं दोड़े अब मेरी बारी है पैपा बहुत तेज दोड़ती है लेकिन पतंग अभी भी नहीं उड़ी बाहर हवा नहीं है तो पतंग नहीं उड़ेगी चाहे तुम कितना भी तेज दोड़ लो जब तक थोड़ी हवा ना चले हम सबको इंतिजार करना होगा देखो हवा चल रही है अब जबकि हवा चल रही है तो पतंग उड़ सकती है अब हवा काफी तेज है अब हवा कुछ ज्यादा ही तेज है शुक्रिया टैरी टैरी पेग पतंग उड़ाते हैं और उपर और उपर डैडी पेग बहुत अच्छी पतंग उड़ाते हैं वाव मैं इन चीजों में थोड़ा माहिर हूं उन पेड़ों से बच्चो तुम्हारी पतंग उनमें भश सकती है चिंता मत करो मुझे मालूम है क्या करना है ओ डिया डैडी पेग की पतंग एक पेड में अठक गई ओ नह चिंता मत करो जोज डैडी पतंग को नीचे उतार लेंगे पुरे हां से वहां एक बड़ा मिट्टी का गठा है पैपा और जोज को मिट्टी के गढ़े में कूदना अच्छा लगता है हम गढ़े में कूद सकते हैं प्लीज मैं नहीं चाहती तो मिट्टी में बंदे हो जाओ पीछे रहो बच्चो जरा ध्यान से डैडी पेग मैं जानता हूं मैं क्या कर रहा हूं जरा ध्यान से बस थोड़ा सवर डैडी डैडी पेग तुम इस टेहनी से काफी ज्यादा भारी हो रहने दो मैं जानता हूं मैं से कितना भारी हूं डैडी पिग ने पतंग को उतार लिया सबके सब मिट्टी में सन गए यह तो सिर्फ मिट्टी है अच्छा हूँ डैडी पिग को कोई चोट नहीं आई और पतंग पेड़ से निकल आई मामी अब हम गंदे हो गए हैं तो क्या हम मिट्टी में कूच सकते हैं ठीक तो है अब तुम इस से ज्यादा गंदे तो हो नहीं सकते और मुझे लगता है धुलाई का काम डैडी करने वाले हैं पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूधना अच्छा लगता है ममी और डैडी को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूधना अच्छा लगता है सभी को गढ़ों में कूधना अच्छा लगता है गड़ों में उपर नीचे कूगने में उतना ही मजा है जितना पतंग उड़ाने में पेपा और जोज दादी और दादा पिकको मिलने आए हैं दादी पिक दादी एक हलो मेरे प्यारी बच्चो घर में अंदर आने से पहले जूते निकालो जी दादी पेपा जोज देखो मैंने क्या बनाया चोटे पर्दे ये चोटे पर्दे क्यों बनाए दादी ये एक सप्राइज है तुम्हें देखना है दादा पिक ने बगीचे में तुम्हारे लिए क्या बनाया है जी दादी दादा पिक दादा एग हेलो पेपा और जोर्ज, देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है, एक ट्री हाउस एक ट्री हाउस, जोर्ज और मेरे लिए और ये छोटे पर्दे तुम्हारे ट्री हाउस के लिए वाँ पेपा और जोर्ज को उनका ट्री हाउस बहुत पसंद आया तेंक्यू दादी पिग, थेंक्यू दादा पिग, हो हो, पहले अंदर कौन जाना चाहेगा, मैं, मैं, तो फेर चलो, अपने ट्री हाउस में जाने से पहले, मुझे अपने गंदे जूते उतारने हूँ, मैं अपने ट्री हाउस में हूँ, मैं अपने ट्री हाउस में हूँ, औ जोर्ज, क्या तुम्हें भी ट्री हाउस में जाना है। बताओ कौन है। जोर्ज नाम का एक नौजवान तुमसे मिलना चाहता है। क्या वो अंदर आ सकता है। हाँ, पर उसे अपने गंदे जूते उतारने होंगे। जोर्ज, अपने जूते उतारो। और फिर पेपा को मिलिटरी हाउस में जाओ। कौन है। जोर्ज? अब कौन है। मैं हूं मामी पेग। क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है। आपको सीक्रिट कोड बताना होगा। उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है। अच्छा जी और वो सीक्रिट कोड क्या है। मुझे आपके कान में बताना होगा। सीक्रिट कोड है। डाडी का बड़ा पेट। ओ अच्छा। सीक्रिट कोड बताईये। डाडी का बड़ा पेट। सही जवाब। डाडी का बड़ा पेट। मुझे लगता है यह सीक्रेट कोड बहारती बखवास है ममी, आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे हाँ, पेपा डाडी, आप ही अंदर आ सकते हैं सीक्रेट कोड बताएए, डाडी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है? नए नए तो ठीक है, डाडी का बड़ा पेट हाँ, जवाब, अब अप अंदर आ सकते हैं, डाडी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता, मैं तरवाजे से अंदर आ पाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं, डाडी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाडी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दाडी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है, मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा, क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझे मिलने नहीं आना नहीं, मुझे नहीं आना तो फिर, कुकीज जो मैंने घर पे बनाई हैं, वो हम दूनों ही खा लेते हैं कुकीज, दादी पेग, ये रही तुम्हारे लिए कुकीज, पर अगर तुम्हें अंदर आना है, तो सीक्रेट कोड बताना होगा ये असान है, टैडी का बड़ा पेग, सही जवाब मुझे अब भी लगता है कि ये सीक्रेट कोड बड़ा बक्वास है पेपा और उसका परिवार केम्पिंग के लिए जा रहे हैं मुझे केम्पिंग बहुत पसंद है हम पहाज गए पेपा, जॉर्ज, ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है डाडी, आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे शिंता मत करो पेपा, मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ ममे पेग, लक्डियों पर टेंट लगाओ प्लीज देखा तुमने कितना आसान है क्या ये खोंटे किसे काम के है वेलकुल, मैं पेक्स के बारे में तो भूल ही गया पेक्स के सहरे, टेंट खड़ा हो गया हो गया ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है जब मैं छोटा था तो ये बहुत बढ़ा था लेकिन अब ये छोटा क्यू लग रहा है? जोकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डाड़ी पेक और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है हो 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 पेट से याद आया चलो खाना बनाते हैं हाँ हाँ आग जलाने के लिए हमें लकडिया जमा करनी होगी येपी पेपा और जोर्ज केमफायर के लिए लकडिया ढूनने में डाड़ी पिकी मदद कर रहे हैं जोर्ज मैं लकडिया उठाऊंगे और तुम इने पकड़ लेना लकडिया इकठा करने में मजा रहा है बहुत अच्छे इतनी काफी है बहुत अच्छा केमफायर है अब जलाते हैं यह रही माचिस हमें माचिस की जरूरत नहीं है डाड़ी माचिस के बगएर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ दो लकडियों को एक दूसरे पर घिस कर डाड़ी पिक केमफायर जलाने के लिए दो लकडियां एक दूसरे पर घिस रहे हैं अब कहा है डाड़ी थोड़ा सबर करो देखा कितना आसान है अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं प्रकृतिक के आवाजे सुनाई दे रहे हैं यह कैसी आवाज है यह कीडों की चीची आवाज है यह किसकी आवाज थी? वो उल्लू है, देखो, वहाँ पर वाँ और यह कैसी आवाज है? ओ, मुझे समझ नहीं आ रहा यह डारी के पेट की आवाज है मेरे पेट की आवाज प्रकृतिकी सबजे अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सुब बहुत पसंद है मुझे भी और अब सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या? चलो बच्चों, टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे, यह तो बहुत छोटा सा है सब ठीक है, जाओ तो अंदर चलो ममे पिक थोड़ी जगा दो मुझे डाडी, आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बात नहीं, वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है गुद नाइट डाडी पिक गुद नाइट डाडी सब को गुद नाइट पमी पिक पेपार जॉज टेंट में सो रहे हैं और डाडी पिक बहर सो रहे हैं तारों के नीचे मुझे क्याम्पिंग बहुत पसंद है खोली हवा में तारों के नीचे सोना शायद यह आइडिया कुछ खास नहीं था सुबह हो गई है डाडी टेंक में बहुत अच्छा लगा बहुत मजाया ओओ डाडी कहा है डाडी पिक चले गए बेचारी डाडी पिक बारिश की वजह से उन्हें ठन लग रही होगी अब कहां है वो कि यह कैसी आवाज है यह तो खराटों की आवाज लग रही है ताड़ी पेग गया हुआ ताड़ी अप ठीक है अहां बिलकुल ठीक हूँ मुझे क्या होगा केंपिंग में तुम्हें एक्सपर्ट हो मैं गारी में आकर सो गया पुट्टु डाड़ी पेग मुझे केंपिंग बहुत पसंद है गारी की सफाई पुरे परिबार को काव में खुमाने ले जा रहे हैं चलो चले जब लोग़ तयार हैं हाँ एक हम तयार हैं अब गारी तयार नहीं देखो कितनी गंधी है है अंदर से करह ज्यादा गंधी है शरार्थी गंदे डाड़ी शरार्ती गंदे डाड़ी जरा ये सब कच्रा तो देखिए अकबार वो मेरे है चोकलेट वो मेरे है मिस्टर डाइनसौर डाइनसौर गोमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए ओ, सही कह रही हो ममे पिक ममी क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं हाँ, अगर तुम्हें करनी हो तो पुले डाड़ी पिग गाड़ी धोने के लिए साबुन वाला गुनगुना पानी लाए डाड़ी पिग चट धो रही है ममी पिग बॉनेट धो रही है पैपा दरवाजे धो रही है जॉर्ज को खिड़किया धोनी है पर वो बहुत चोटा है बेचारा जॉर्ज, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ ओहो, जॉर्ज ने अपना स्पंज मिट्टी के गड़े में गिरा दिया जॉर्ज, तुम गाड़ी को दुबारा गंदा कर रहे हो मैं मिट्टी को दो देती हूँ पेपा, वो पानी गंदा है अफो, पेपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के उपर फेंग दिया कोई बात नहीं, हम बगीचे के पाइप से उसे दो देते हैं हाँ, हाँ, क्या मैं पाइपा कर सकती हूँ पेपा ने पाइप पकड़ी और डाड़ी पिग ने पानी शुरू कर दिया पानी कहा है पाइपा, रुको, सौरी मामी प्लीज पानी बन कर डीजिये ओ, हाँ, लो अभी किये देता हूँ सब भी कए चलो, आप कार तो धुल गई हम सब भी धुल गए जाओ, अपने आपको सुखालो, मैं कारी पॉलिश कर लेता हूँ बाद में मिलते हैं मिलते हैं बाद में डाड़ी पे कितनी अच्छे तरह से गाड़ी पॉलिश कर रहे है कि उसमें उनका चेहरा दिख रहा है कितना मज़ेदार चेहरा है न ओ, और भी मज़ेदार चेहरे ये तो पेपा और जॉर्ज है और ममी पिक भी कितनी संदर चमकीली गाड़ी है न हाँ, मैं इन सारी चीजों में बहुत ही एक्सपर्ट हूँ चलो, आज मैं चलाओंगी क्या सब तयार हैं? तयार तो फिर चलते हैं उम्मीद करती हो कि तुम सब आज ये गाड़ी साफ रखोगे हाँ ममी पिक हाँ ममी पिक ममी अब आपने गाड़ी फिर से गंदी कर दी हाँ शरारती मम्मे शरारती गंदी मम्मी ममी और डैड़ी पिग घर की सफाई कर रहे हैं ममी पिग और मुझे अटारी में से पुराना बॉक्स मिला है कोई बता सकता है इसके अंदर क्या है नई इसमें भरे हैं म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट्स वाव ये थोड़े पुराने और धूल भरे हैं ये वाइलन है जब मैं छोटी थी इसे बजाती थी ममी क्या आप ये वाइलन बजा सकती हैं मैंने इसे बहुत समय से नहीं बजाया प्लीज ममी प्लीज इसे बजाए है उमीद है मैं नहीं भूली ममी क्या मैं भी वाइलन बजाओ इसे ऐसे पकड़ो ठीक है ममी ओ डियर, मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जॉर्ज भी बजाना चाहता है इसे ऐसे पकड़ो जॉर्ज ये आवाज भी ठीक नहीं लगती है वाइलिन बजाना बहुत मुश्किल है पैपा लगता है तुम ये टिन ड्रम अच्छा बजा सकती हो पिशक्रिया डादी ये आवाज ठीक है पैपा को बजाना अच्छा लगता है अबहात अच्छे आ इसकी आवाज बहात अच्छी है ये डाडी पिक का पुराना अकॉडियन है मैं ये ममी पिक के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे ओ डाडी पिक मुझे ये धुन याद है जोर्ज भी अकॉडियन बजाना चाहता है तुम बजाओगे जोर्ज अकॉडियन काफी मुश्किल है जॉर्ज ये अक्रोडियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना की मेरा ड्रम ठीक है जॉर्ज जॉर्ज अक्रोडियन बजाने के लिए अभी थोड़ा चोटा है डाड़ी इस बॉक्स में और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स है बस ये हॉन क्या मैं बजाओ तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा इसकी आवाज ठीक नहीं लगती ये बिल्कुल नहीं बचता मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है ये आवाज भी अच्छी नहीं है पैपा ठीक कहती है ये बिल्कुल नहीं बचता कोई बात नहीं डाडी पिक आप सिर्फ अकॉडियन बजाओ आप इसे बहुत अच्छा बजाते हो ठीक है मैं इसे अच्छा बजाता हूँ ये तो मैं खुद ही कह रहा हूँ और मैं अपना वाइलन बजाओंगी और मैं ड्रम बजाओंगी मामी पिक वाइलन बजाती है डाडी पिक अकॉडियन बजाते है पैपा ड्रम बजाती है लेकिन जॉर्ज कौन सा इंस्ट्रूमेन बजाएगा जॉर्ज हौन बजा रहा है मामी इसे नहीं बजा सकी त्यारी इसे नहीं बजा सके और मैं भी इसे नहीं बजा सकी लेकिन जॉर्ज इसे बजा सकता है दे स्कूल फेट आज स्कूल मिले का दिन है पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है ये हैं पेपा के दोस्त केंडी कैट, सुजी शेप, डैनी डॉग, रिबेका रैबिट और पेड्रो पोनी हेलो दोस्तो मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है मुझे भी तुम्हें क्या अच्छा लगता है फेश पिंटिंग करना गुपारे पसंद है मुझे सबसे ज़ादा उच्छने वाला कासल पसंद है मुझे साब कुछ अच्छा लगता है बहुत अच्छी पसंद है पेपा फिर मिलेगे पेपा फिर मिलेगे जॉर्ज तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है ताइनसौर यह ओडिया मेले में कोई डाइनसौर नहीं है जॉर्ज शायद हम एक डाइनसौर गुबारा ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसौर गुबारे है डाइडी पेग हाँ हाँ जरूर होंगे ममी पिक क् क्यों नहीं मिस्स रैबिट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है ओ ये लो सूजी अब तुम एक टाइगर जैसी लगती हो थैंक यू मिस्स रैबिट वॉज़ो मुझे तुम्हारा चेहरा अच्छा लगा सूजी क्या तुम पूसी कट हो नहीं मैं टाइयगर हूं पैपा तुम अपना चेहरा पेंट कराना चाहती हो पयुक्त है अबिलकुल मुझे बनना है एक एलिपन्ट ओ डियर में अलीफन्स बनाना नहीं जानती ताइगर बना सकती हूँ ठीक है ताइगर बना दीजिए लो हो गया पैपा अब तुम एक टाइगर हो एहँ मैं टाइगर हूँ जॉर्ज तुम क्या बनना चाहते हो डाइनोसॉर एक डाइनोसॉर फर और उसिके बजाए एक टाइगर कैसा रहेगा मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ मैं टाइगर हूँ, मैं भी है टाइगर्स वुफफ वूफ नहीं बोलते से तुम्हें कैसे पता क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लिया होते हैं मैं बिल्ले हूँ कैंडी कесь छिर कैसे बनते टाइगर बहुत धीरे धीरे चलते हैं औरैं गुते हैं टाइगर को चाट कर साफ करते हैं तैएगर खुश है पर्दो gewoon पर्र। हेलो बच्चों ओ ये क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रहे हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉर्ज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूरना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलेफंट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुमहारे लिए पैपा मुझे कांगारु चाहिए एक लाइन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरट वाला हो हां मेरे पास ये सब हैं और सबसे जरूरी है हम एक डाइनसौर का गुबारा चाहिए जॉर्ज के लिए मेरे पास डाइनसौर का कोई गुबारा नहीं है पिक्रू मत करो जॉर्ज मेरे पास एक आइडिया है क्या हम ये दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उसको देखो डाड़ी पिग वो पारे से क्या कर रहे है बन गया क्या कोई बता सकता है यह क्या है यह कांगरू है नहीं यह है डाइनासौर बिल्कुल ठीक डाइनासौर डाइनासौर गुबारा बनाया डाइनासौर अब उचलने वाला कासल पैपा को उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सबको उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है प्लेग्राउंड पैपा और जॉज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में है कैंडी कैट और पेड्रो पोनी क्लामिंग फ्रेम पर है रुबेका राबिट, सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइट पर खेल रहे है पेपा जूले पर जूल रही है मामी, मामी, जूला चुलाओना तुम तैयार हो? हाँ, मुझे बहुत उचा जाना है वी और उपर मामी जूले पर जूलना है अब तुमारी बारी, जूले कसकर पकड़ो मैं जूलाओनगी जूले जूलाना, पेपा जी, मामी, कसकर पकड़ना, जूले ओहो, पेपा ने जूले बहुत जूला जूलाया जूले बिल्कुल पसंद नहीं पेपा, तुम्हें पता है जूज को उचाए से डर लगता है सॉरी जूज चलो वहाँ खेलते हैं हेलो सूजी हेलो डानी हेलो पेपा तुम सब गलत कर रहे हो जूलने का सही तरीका ये है पीछे रहो, एक, दो, चलो मेरी तरफ देखो, मैं पंची की तरह उड़ रही हूँ मैं फस गई हूँ पेपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें धोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा पेपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे है हुरै ठांक यू दोस्तो जोज, क्या तुम्हें क्लाइमिंग फ्रेम पर खेलना है? क्लाइमिंग फ्रेम बहुत ऊंची है जोज को ऊचाई से डर लगता है स्टारी जोज, आच्छा चलो स्लाइड पर खेलते हैं स्लाइड, येपी पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है सब को स्लाइड करना पसंद है बामी डारी मुझे देखिये एक दो चलो ये जोज को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जोज ये थोड़ा उंचा है ठीक है, मैं तुम्हे उपर चड़ा देता हूँ ओफो, ये भी जोज के लिए बहुत उंचा है टरो मत जोज, मैं साथ में स्लाइड करता हूँ ट्राडी, आप इस लाइड के लिए बहुत बड़े हैं कुछ भी मत कहूँ पैपा, मैं इतना भी बड़ा नहीं हूँ चलो पीछे हटो, एक, दो, तिर डाडी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बात है डाडी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हाँ शायद धोड़ी हसी आ सकती है हाहा, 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 हामें आपको नीचे धकेलना होगा बर्ड, यह यह जारी का पेटु छलने वाले गुपारे जैसा है जॉर्ज को डाड़ी की पेट पर उचल कर अच्छा लग रहा है जॉर्ज को अब उचाए से बिल्कुल डर नहीं लगता मिस्टर स्किनी लेग्स पेपा अपने गुडियों के घर से खेल रही है जॉर्ज भी खेल रहा है पेपा गुडियों के परिवार के लिए चाय पाटी कर रही है देखो जॉर्ज मैं हूं ममी और डाड़ी और तुम बच्चे बन जाओ बच्चो चाय का वक्त हो गया है अपने अपने हाथ धोलो जोज गुडियों को सुला रहा है जोज बच्चों को सुला क्यों रहे हो के लिए चाय पार्टी है जोज को गुडियों को सुलाना अच्छा लगता है बच्चों जल्डी से सीडियों से नीचे आजाओ वरना तुम्हें केक नहीं मिलेगा जॉर्ज सुन नहीं रहा, वो गुडियों को सुलाने में बिजी है जॉर्ज, अगर तुम्हें मेरी गुडियों के घर से खेलना है तो तुम्हें चाय पाठी में मेरी मदद करनी होगी ये लो जॉर्ज, तुम इसमें पानी भर के ले आओ बच्चो, अभी नीचे आ सकते हो ममी हमारे है जॉर्ज टीपॉट में पानी भर रहा है जॉर्ज को बेसिन में मकडी मिली है जॉर्ज को मकडी से दोस्ती करनी है जॉर्ज को मकडी पसंद है मकडी को भी जॉर्ज पसंद है पेपा को चाय पाठी करना बहुत पसंद है सारे चोकलेट बिस्कित कहा है डाड़ी मैंने कल बहुत सारे देखे थे ओ, मुझे मुझे माफ कर दो मामी शा KIRBY मैं खा गया हौौ, हौौ, हौौ शरारती डाड़ी जोज मकडी को बेड़ पर सुला रहा है गुद नाइट जोज तुम क्या कर रहे हो तुम्हें चाय पाटी में मेरे मदद करनी है बचाओ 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 डाड़ी मेरे कमरे में एक मकडी है फिक्र मत करो टरने की सरूरत नहीं है हेलो जोज क्या तुम्हेंने पॉर्ट को देखा प्लीज जैडी उसे निकाली है उभाट धरावना है टरने की सरूरत नहीं है पैपा हभाट ही चोटन फोते हैं और बो कुछ नहीं करते हैं फिर वे चिंता मत करो टैड़ी इसे बेटरूम से बाहर ले जाएंगे वो, ये तो काफी बड़ा लग रहा है मैं ममी को बुला कर लाता हूं ममे पेग हेलो मिस्टर स्कीनी लेग्स पेपा थोड़ी बहादुर हो गई है उसे मेरी गुडियों के गर में अच्छा लग रहा है हेलो बच्चो, सुना है कि तुम्हें एक छोटा सा स्पाइडर मिला है मैं उसे कमरे से बाहर निकालती हूं फिर तुम दोनों खेल सकते हो ममी, उसका नाम है मिस्टर स्कीनी लेग्स मिस्टर स्कीनी लेग्स तो काफी बड़े हैं हैं ना पेपा और जोज को मकडी पसंद है जोज मकडी को सुला रहा है नहीं जोज, उसे चाय चाहिए उसे अभी सोना नहीं है क्या आपको भूक लगी है मिस्टर स्कीनी लेग्स क्या आप थोड़ा केक खाएंगे पेपा को अब उस मकडी से बिल्कुल डर नहीं लग रहा मामी, डाडी, बैट जाएए अब हम साब मिस्टर स्कीनी लेग्स के साथ चाय पिएंगे चाय किसे चाहिए? मैं लूग मुझे भी चाहिए ये तो बहुत यमी है पेपा को चाय पाटी करना बहुत पस्तन है ये रही आपके चाय मिस्टर स्कीनी लेक्स क्या हुआ, मेरे डाडी को हलो बोलना है हलो डाडी पे रहने तो पेपा, आप मिस्टर स्कीनी लेक्स कोन की चाय चुपीनी है आपको डर तो नहीं लग रहा है, ना जादी? नहीं, बिलकुल नहीं, इतने नजदिक मतला ओसे है पेपा को मिस्टर पत्ले पेर पस loss है, सभी को मिस्टर पत्ले पेर पस scratch है पेपा और जोज शोपिंग के लिए जा रहे हैं आ कि है। पेप और जार्ज को शौपिंग पसंद है। जार्ज को ट्रॉणी में बैटना बहुत पसंद है। और पेप को भी। यादी, क्या मैं भी इस ट्रॉणी में बैटसकती हूँ। हु भु, तुम इस ट्रॉणी के लिए बहुती बड़ी हो। पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो अरी वाह देखो हमारी लिस्ट में चार चीज़े हैं टमाटर, नूडल्स, प्यास और फल मैं सब ढून लूँगी इस तरफ पेपा और जॉच को शॉपिंग बहुत पसंद है पेपा पहले हमें टमाटर लेने हैं मुझे दिख गए, मुझे दिख गए ये देखो टमाटर ममी शाबाश पेपा एक, दो, तीन, चार अब उन्हें ट्रॉली में डालो मुझे टमाटर मिल गए शाबाश पेपा टमाटर, लिस्ट की एक चीज मिल गई है अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है? नूडल्स सही कहा जोज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं नूडल्स नूडल्स पेपा जोज का पसंदीदा खाना है अब ये नूडल्स कहां पर मिलेंगे मुझे दिख गए, इस तरफ नूडल्स देखो ममी, ये रहे नूडल्स शाबाश पेपा, अब चलो जल्दी से ने ट्रॉली में डालो जीक है ममी टूडल्स जोज, इसे कहते हैं नूडल्स तू-डू-शा अब लिस्ट में आगे क्या है पेपा? चिप्स चिप्स तो लिस्ट में नहीं है हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पेपा ज़रा याद करो मुझे नहीं याद आ रहा डाड़ी क्ये तुम्हें याद है जोज? डाइनिशार डाइनिसौर? जोज यहां पर डाइनिसौर नहीं मिलता बुद्दू नहीं जोज लिस्ट पर अगली चीज है प्याज प्याज अभी याद आया मामी ये रहे शाबाश एक दो तीन चार प्याज शाबाश अपने लिस्ट की लगभग सारी चीज़े मिल गई लिस्ट की बस एक ही चीज बची है पौधा क्या ये लिस्ट में है नहीं नहीं जोज लिस्ट पर आखरी चीज फल है कोई बात नहीं जोज तुम फल चुन सकते हो फल कहां है वह पर वह सेब है केले हैं संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी कौन से फल ने जोज सेब संत्रे केले तर्बूज इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं टमाटर नूडल प्यास तर्बूज चॉकलेट केक चॉकलेट केक चॉकलेट केक चॉकलेट केक क्या ये लिस्ट में है पैपा क्या तुमने चॉकलेट केक टॉली में रखा नहीं मामी जॉज क्या तुमने चॉकलेट केक टॉली में रखा नहीं मैंने भी तो नहीं रखा फिर किसने रखा मुझे लगा पुटिंग के लिए अच्छा होगा डाडी पेग शरारती डाडी सॉरी लेकिन ये कितना यमी लग रहा है ना यमी तो लग रहा है हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था मेरी बर्दे पार्थी आज पेपा का बर्थ डे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्दे है जोज उठो मेरा बर्दे है आज मेरी पार्थी है और डाड़ी जादू दिखाने वाले है जल्डी चलो जोज ममी और डाड़ी को उठाते है ममी पिग और डाड़ी पिग अभी भी सो रहे है उठीये मेरा बर्दे उठीये कितने बजे हैं बहुत देर हो गई है सुभा के पाज बजे है हाँ, पूरा दिन खतम हो रहा है चलो, तुम्हारे बर्थडे की तैयारी करते हैं यिपी मॉमी पिग, डाडी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थडे पेपा क्या है इसमें गुणिया का ड्रेस मैं से टेडी को पिनाती हूँ आप सब को थैंक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है ओ डाडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है थैंक यू कोई बात नहीं टेडी पसे से खराब मत करना तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है हाँ, मेरी बद्ध पाठी में मेरे दोस्त आ रहे है और डाडी जादू दिखाने वाले है किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डैडी है तुम सब को बताओगे के मैं अद्भूत जादूगर हूँ बुद्भाजाओ हाँ, अद्भूत जादूगर डैडी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरे दोस्ता आ गए यपी पेपा के दोस्ता आ गए गांडी गाड, सुजी शीप, डैनी डॉग, रबेका राबेट और पेड्रो पूनी हलो दोस्ता अपने पेपा चलो बच्चो, पाटी शुरू हो रही है येज येज डैडी पिग जादू का शो करने वाले है पेपा, याद है ना तुम्हे क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक अबराकाडबरा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम मेंसे किसी की मदद चाहिए मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्चे, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सूजी शीप देखो सूजी, ये रहे तीन बॉल, एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब में पीछे मुड़ जाओंगा तब तुम्हे मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ अबरा का डाबरा तुमने चुनी पीली नहीं अबरा का डाबरा नीली? नहीं अबरा का डाबरा लाल? हाँ, सही जवाब हुरे भुर्तु जादु कर डाड़ी, आपने तीनो रंग बता दिये पैपा, इसी को बताना नहीं क्या एक और जादु देखना चाहो? हाँ, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादु शब्द बुलो अबरा का डाबरा अबरा का डाबरा अब अपनी आखे खोल दो हुरे, मेरा बर्थे केक मौमबतियां बुझाओ पैपा हुरे, वाई, पैपा तभी को थैंक यू ये मेरा सबसे अच्य बोद्दे था बच्चे संभालना मॉमी पिग और डाडी पिग शाम को घूमने जा रही है दादी पिग और दादा पिग बच्चों को संभालने वाले है दादी पिग, दादा पिग दादी एक, दादा एक हलो मेरे प्यारी बच्चों Hello! Peppa, George, चलो सो जाओ, जल्दी Good night, मेरे छोटे पिगिज Good night, सो जाओ, बच्चो Good night, Mommy. Good night, Daddy कितने प्यारे बच्चे हैं अब जल्दी से सो जाओ Yes, Mommy कितने अच्छे बच्चे हैं Mommy Pig और Daddy Pig बहर जाने के लिए तैयार हैं प्यारे प्यारे बच्चों के लिए Peppa and George कितने अच्छे हैं Mommy Pig पिगा कहना मान लिया और दोनों सो गए इन बच्चों को समहानना बहुत आसान है George George, George, क्या तुम जाग रहे हो यह कैसी अजीब आवाजे हैं शायद हमें उपर जाकर देख लेना चाहिए पैपा, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो? लगता है दोनों कहरी नीन में सो रहे हैं तो इसका मतलब वो शोर पैपा और जॉर्ज नहीं कर रहे थे अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा मुझे लगता है वो गहरी नीन में सो गए है चलो थोड़ी देर टीवी देख लेते हैं गार्डनिंग, आज हम गुलाबों के बारे में बात करेंगे मुझे गार्डनिंग के शो बहुत पसंद है केप्सकेट एक विशेश काटदार गुलाब है उसकी कटाई करने के लिए सबसे पहले उसका उपरी हिस्सा काटो और फिर जहनिया काटो दादा पिक पेपा, जॉर्ज, तुम्हें तो अभी सोना चाहिए जॉर्ज और मुझे नीन बिल्कुल नहीं आ रही क्या हम आपके साथ टीवी देख सकते है हाँ, क्यों नहीं, शायद थोड़ा टीवी देखकर तुम्हें नीन दा जाए ये आइसलेंड के गुलाफ किसी ग्यानी गार्डनर के लिए बहुत माइने रखते हैं पर ज्यादा तर वो ठंडी जगाओं पर पाये जाते हैं ओ, ये शो तो बहुत ही बोरिंग है दादा पिक, क्या हम वो खेल खेल सकते हैं जिसमें आप एमें उच्छाल कर पकड़ते हो ठीक है, पर दोनों को सिर्फ एक एक बार तुम तो पहले से भारी हो गई हो और उपर और उपर दादा पिक थोड़ी से थक गये हैं बच्चों तो दादी पिक क्यों न हम पकड़ा-पकड़ी खेले चलो दादी, आपकी बारी नहीं पकड़ सकते आप आई ममी पिग और डादी पिग घर वापस आ गये हमारे चोटे पिगी सो रहे होंगे हेलो, कोई चागरा है चोटे पिगी सो रहे हैं और बड़े पिगे इस भी